तो स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम कक्षा ग्यारहवीं के विद्यार्थियों के लिए english का पेपर लेकर आ चुके हैं। हाफ ईयरली एग्जाम जो आपके चल रहे हैं और लास्ट पेपर आपका english है। और आज के इस वीडियो में पूरा english का पेपर आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। तो आप स्क्रीनशॉट लेते जाइए और अगर आप कमेंट करेंगे कि सर पीडीएफ भी आप प्रोवाइड करा दीजिए तो आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दिया जाएगा। और साथ में अगर आप कमेंट करेंगे कि सर आप इन क्वेश्चन के आंसर दे दीजिए तो आपको आंसर भी दे दिए जाएंगे स्टूडेंट्स। तो वीडियो को Like कर दीजिए क्योंकि हम आपके साथ इतनी मेहनत कर रहे हैं तो आप वीडियो को Like तो कर सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं सबसे पहले कुछ इंस्ट्रक्शन यहाँ पे दिए गए हैं। All question are compulsory, mark are indicated in front of each question. तो यहाँ पे स्टूडेंट सबसे पहला क्वेश्चन है, read the following passage and answer the question on the basis of comprehension on the passage of the passage. तो यहाँ पे एनी टेन मीन्स दस क्वेश्चन आपको करना है। एक पैसेज आपको दिया गया है, इस पैसेज को सॉल्व करना है स्टूडेंट्स। और यहाँ पे देखिए इस पैसेज के अंदर कितने क्वेश्चन है, टोटल इलेवन क्वेश्चन है आप देख सकते हैं। और ग्यारह क्वेश्चन में से आपको कोई दस क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करना है और एक क्वेश्चन एक मार्क्स का है यहाँ पे। तो यहाँ पर सबसे पहले तो पैसेज को आप रीड करेंगे और पूरे क्वेश्चन के आंसर आपको इस पैसेज के अंदर मिल जाएंगे। इसके बाद स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। आप एक मिनट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं वीडियो को पॉज करता हूँ, यहाँ पर रोकता हूँ एक मिनट, तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और साथ में स्क्रीनशॉट लेते जाइए या फिर वीडियो को पॉज करके आप इन क्वेश्चन को नोट भी कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, यहाँ से क्वेश्चन सेकंड आपका स्टार्ट हो गया है। Read the following passage and answer the question. तो यहाँ पे एक पैसेज दिया गया है, इसको रीड करना है और नीचे जो क्वेश्चन दिए गए हैं इस पैसेज के उनके आंसर आपको देना है। और यहाँ पे टोटल एट मार्क्स, कोई आठ क्वेश्चन आपको करना है और ये आठ क्वेश्चन आपको यहाँ पे करना है, एक क्वेश्चन एक मार्क्स का रहेगा। तो इसके बाद देखिए यहाँ पे इनके क्वेश्चन भी आपको मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद यहाँ पे स्टूडेंट्स आधा पैसेज यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है और यहाँ पे नीचे कुछ क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है। टोटल यहाँ पे सिक्स क्वेश्चन आपने ये देखे, टोटल नाइन क्वेश्चन है। नाइन में से कोई एट क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। और यहाँ पे ऊपर टेबल भी आपको देखने को मिल रही है स्टूडेंट्स, आप टेबल भी यहाँ पे देख सकते हैं। और जितने भी क्वेश्चन यहाँ पे दिए गए हैं इन सभी के आंसर आपको इस पैराग्राफ के अंदर मिल जाएंगे। और आगे बढ़ते हैं, जो पैसेज हमने ऊपर देखा इसके बाद थर्ड क्वेश्चन भी आ गया है। इसमें भी स्टूडेंट्स यहाँ पे एक पैसेज दिया गया है, read the following passage and make notes on it. अब यहाँ पे एक मिनट देखिए, give a suitable title and summary to. अब यहाँ पे जो पैसेज दिया गया है यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो दो क्वेश्चन इसके अंदर दिए गए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है make note on the basis of comprehension of the passage, supply a suitable title. तो यहाँ पे टाइटल भी आपको देना है और make the notes on the Basis of comprehension of the passage. और इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है write a short summary in your own words. अब यहाँ पे जो पैसेज आपको दिया गया है इस पूरे पैसेज की आपको समरी राइट करना है अपने शब्दों में, खुद के शब्दों में यहाँ पे आपको समरी लिखना है। इसके बाद स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन फोर्थ आपका स्टार्ट हो गया है। Fill in the blanks choosing the correct alternative. अब यहाँ पे कोई चार आपको करना है और यहाँ पे फिल इन दी ब्लैंक्स दिए गए हैं, साथ में ऑप्शन भी आपको दिए जा रहे हैं, चार ऑप्शन हैं। एक क्वेश्चन के अंदर चार ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं, हर एक क्वेश्चन में चार ऑप्शन हैं। और इसके बाद चार क्वेश्चन यहाँ पे हैं। इसके बाद नेक्स्ट पेज पर एक क्वेश्चन और है, फिफ्थ क्वेश्चन यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इसमें टोटल पाँच क्वेश्चन दिए गए हैं बच्चों, पाँच में से कोई चार क्वेश्चन यहाँ पे आपको करने होंगे और यहाँ पे एक क्वेश्चन एक मार्क्स कैरी करेगा। तो टोटल यहाँ पे चार क्वेश्चन करना है, तो टोटल जो क्वेश्चन फोर्थ है ये आपका चार मार्क्स का यहाँ पे हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, यहाँ से क्वेश्चन फिफ्थ आपका स्टार्ट हो गया है। क्वेश्चन फिफ्थ आप देख सकते हैं do as directed है, एनी फोर मीन्स कोई चार यहाँ पे आपको करना है, पाँच क्वेश्चन दिए गए हैं। और यहाँ पे देखिए इसी तरीके से बोर्ड परीक्षा में भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो हाफ ईयरली के जो पेपर रहेंगे वो आपको अच्छे से तैयार करना है। और यहाँ पे आपने देख लिए do as directed, screenshot ले लीजिए। इसके बाद क्वेश्चन सिक्स आपका यहाँ से स्टार्ट हो गया है। Read the extract and answer the question based on them. अब यहाँ पे एक एक्सट्रैक्ट आपको दिया गया है, इस एक्सट्रैक्ट को रीड करना है और कुछ क्वेश्चन यहाँ पे दिए गए हैं उनके आंसर आपको देना है। तो देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे क्वेश्चन आप देख सकते हैं, देखिए क्वेश्चन यहाँ पे दिए गए हैं और इन क्वेश्चन के आंसर आपको देना है। सबसे पहले तो एक एक्सट्रैक्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है और इसके बाद नीचे और में भी एक एक्सट्रैक्ट यहाँ पे छोटा सा दिया गया है, इसके आंसर भी आपको देना है। नीचे यहाँ पे क्वेश्चन पूछे गए हैं तो आप स्क्रीनशॉट लेते जाइए साथ में। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन सेवेंथ आपका स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे फिर से पैसेज आ गया है स्टूडेंट, देखिए read the passage carefully and answer the following questions. तो यहाँ पे इन क्वेश्चन के आंसर देना है और, और में भी यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है। तो यहाँ पे देखिए ये पैसेज है सेकंड जो और अथवा में दिया गया है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, आप स्क्रीनशॉट लेते जाइए। क्वेश्चन एट्थ आपका यहाँ से स्टार्ट हो गया है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. तो यहाँ पे कोई छः आपको करना है और यहाँ पे देखिए स्टूडेंट्स ऑप्शन भी आपको दिए गए हैं। और इसके बाद आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखिए बाकी सात को तीन क्वेश्चन यहाँ पे दिए गए हैं, टोटल सात क्वेश्चन है आपके। इसके बाद कुछ क्वेश्चन यहाँ पे टेक्स्ट बुक से पूछी गई हैं आपके। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, यहाँ पे एनी वन मीन्स कोई एक आपको करना है, टोटल दो क्वेश्चन दिए गए हैं, ये आपकी टेक्स्ट बुक से हैं। इसके बाद यहाँ पे नीचे भी कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, ये भी आपकी टेक्स्ट बुक से लिए गए हैं। क्वेश्चन नाइन्थ और नाइन्थ तो यहाँ पे देख लिया, इसके बाद टेंथ और यहाँ पे नाइन्थ का बी वाला क्वेश्चन है, यहाँ पे भी आपको कोई एक करना है, टोटल दो क्वेश्चन दे रखे हैं।
तो यहाँ पे tenth question, answer the following question any two in about sixty words. तो यहाँ पर कोई दो आपको करना है, साठ शब्दों में लिखना है और यहाँ पे तीन क्वेश्चन दिए गए हैं आपने जैसा कि देखा। इसके बाद एलेवेंथ क्वेश्चन आपका यहाँ से स्टार्ट हो गया है, answer any following from prose any one in about hundred words. तो यहाँ पे क्वेश्चन दो दिए गए हैं, दो क्वेश्चन हैं, दो में से कोई एक क्वेश्चन आपको करना है और एक क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स कैरी करता है। इसके बाद स्टूडेंट्स क्वेश्चन ट्वेल्थ आप देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए, explain the sea holiday was her past, mine is her laughter. इसके बाद इसी में और में दिया गया है, what will happen if it doesn't rain. तो यहाँ पे ये देख लिया। इसके बाद स्टूडेंट थर्टीन क्वेश्चन यहाँ पे आ गया है, water supply will be suspended for eight hour from ten A M to six P M on eighth of February for cleaning of the water tank. Write a notice in about fifty words advising the resident to store water from for a day. You are Lokesh Agarwal या फिर Ankita Shukla, secretary the ultimate English city, MP Nagar Bhopal. तो यहाँ पे स्टूडेंट्स आपको एक लेटर नहीं नोटिस लिखना है। तो यहाँ पे नोटिस लिखने को आया है और इसके बाद सेकंड क्वेश्चन भी और में दिया गया है, इसको भी सॉल्व करना है, यहाँ पे भी नोटिस पूछा गया है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन थर्टीन्थ में जो बी क्वेश्चन दिया गया था आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे फोर्टीन्थ क्वेश्चन दिया गया है, तो इनको अच्छे से कर लेना स्टूडेंट्स, तैयार मैंने आपको प्रोवाइड करा दिए हैं। इसके बाद यहाँ पर बच्चों पैराग्राफ राइटिंग आया है, पैराग्राफ लिखने के लिए दिया गया है। एक सौ बीस से डेढ़ सौ शब्दों में आपको लिखना है, कोई एक के ऊपर लिखना है। टोटल चार दिए गए हैं। सबसे पहला है प्रॉब्लम ऑफ पॉपुलेशन, इसके बाद importance of trees, prize distribution day in our school, इसके बाद है importance of games and sports, और यहाँ पे और में भी दिया गया है। तो देखिए और मैं write a paragraph on on COVID nineteen using the following inputs. तो यहाँ पे आपको पैराग्राफ राइट करना है कोविड नाइन्टीन के ऊपर और यहाँ पे कुछ इनपुट मीन्स पॉइंट आपको दिए गए हैं, इनके ऊपर लिखना है। तो स्टूडेंट्स आज के इस वीडियो में इतना ही। मैंने क्लास एलेवेंथ का पूरा पेपर आपको प्रोवाइड करा दिया है। और देखिए स्टूडेंट्स, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को Like करके आप हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हैं, क्योंकि एमपी बोर्ड के लिए बेस्ट चैनल Study Gear है, तो आप चैनल को Subscribe कर लीजिए और हमारे चैनल पर आपको एमपी बोर्ड का पूरा मटेरियल दिया जाएगा। तो चलिए स्टूडेंट्स आज के इस वीडियो में इतना ही। आप लोग हमारे साथ जुड़े, बहुत बहुत धन्यवाद।